कि नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर रुध्याना की पंजाब क्रिशी युनिवस्ती में दो दिवसिये किसान मेले और गड़वासों में पशु पालन मेले का हुआ आगा मुख्यमंत्री पंजाब ने किया शुभारत नाभा ट्राफिक पुलिस ने स्कूल जाते समय बुलेट मोटर साइकल पर पटाखे बजाने वाले चास्तों पर कखा शिकंजा हिये चाला और भल चल विस्तार से पंजाब क्रिशी उनिवस्टी लुध्याना में किसानी जवानी और हवा पानी बचाईये आओ रंगला पंजाब बनाए के नारे के साथ शुरू हुए दो दिवसिये किसान मेले और गुरु अंगत दे वेटर्नरी एंड एनिमल साइंसेज यूनिवस्टी में पश्यू पालन मेले के उधगाटन मोके पर मुख्यमंत्री भगवंतमान विशेश तोर पर पहुँचे आपने समोधन में सीयम भगवंतमान ने कहा कि किसान धान के विकल्प के तौर पर सूरज मुख्य दाले और मक्का जैसी फसले बीजने के लिए तैयार हैं परंतु केंद्र सरकार धान के बराबर लाब के तौर पर इन फसलों पर लाब धायक मुल्य दें जिससे राज्य में पानी के संकट के मंडरा रहे बादल और गहरे ना हूँ वहीं मुख्य मंतरी ने एलान किया कि एक दो दिन में पराली की समस्या के लिए बड़ा फैंसला लिया जा रहा है जिससे धान की फसल काटने के बाद पराली को आग लगाने से पैदा होती समस्या से छुटका रहा प पंजाब कृषी उनिवोस्टी के उपकुलपति डॉक्टर सत्भीर सिंगोसल और गुरू अंगद वेटरनरी अंट अनिमल साइंसmaybe jaki के उपकुलपति डॉक्टर इंडर जीत सिंग ने मोख्य मंतरी का सम्मान किया इस मौके पर कृषी मंत्री कूलदीप सिंग धालीवाल, पशुपालन मंत्री लाल जीत सिंग भुलर, विधायक सरब जीत कौर मानुके, राजिंदर पाल सिंग छीना, गुर्पित बसी गोगी, जगतार सिंग द्यालपुरा, जीवन सिंग संगोवाल, हर्दीप सिंग मुडिया, मदल नाल बग्गा, कुलवंत सिंग संधू, अशोक पराशर पप्पी, डॉक्टर सुखपाल सिंग, मुख्य मंत्री के अंत्रीक्त मुख्य सचिव ए, वेनू प्रसाद अंत्रीक्त मुख्य सचिव कृषी सरबजीत सिंग, लुध्याना के डिप्टी डारेक्टर सूर्भी मलिक और पुलिस कमिशनर कोस्तुव शर्मा और अन् करके लुक्रा ने प depos शार समनौ मुंत अच्छा सी यिससे चेचे मुखर ठरफे पाँचे हैं, मुला बहुत बढ़ बढ़िया लगिया, जिप बहुत बढ़िया, परीशानी होई ता गया, है प्र फिरी दी जे मुख्या बहुत बढ़िया, है। और आज दोसों किलोमेटर दूरी आए हैं थे आगे एका के मुखमत्री साहब करके काफी इना इस ट्रिक्न सकीती है यह को मेले देंदर नहीं जानता है उतर जिते जाना चांदे सी लोक काफी परेशानिय में यह जो बाकी बार मेला बहुत बजया लगाए बहुत ही बजया ल पंचाब की नौजवान पीडी आपना शौक पूरा करने के लिए बुलेट पर पठाके बजाकर लोगों को परिशान कर रही है हालांकि सरकार द्वारा बुलेट से पठाके बजाने पर बिल्कुल रोक लगा कर रखी हुई है लेकिन इसके उल्ट अब स्कूल में पढ़ते बच्चे भी बुलेट पर पठाके बजाने से बिल्कुल गुरेज नहीं कर रही है जिसके चलते नाभा ट्राफिक पुलिस की और से स्कूल जाते समय बुलेट मोटर साइकल पर पठाके बजाने वाले चात्रों को रोक कर उनकी चालान काटे गे इस दोरान बच्चों को लाइते दी गई कि अगर आगे से वे बुलेट चलाते हैं तो उनका बुलेट मोटर साइकल भी जब्द किया जाएगा नाभा से हलचल के लिए राहूल खुरानना की रिपोर्ट जानना जोखे भी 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 वियार करके होना रेशी पाल भी सम्झाओ देने मेरे सामने सम्झाया दो टनवारी तो उसी यह बोट ना लेके अगाओ ते मैं काफी चलान करते हैं तो तरी इमनों मारे मोटे जड़े रहेंदे ने कर दो रहें पार्सों करके आए जी एदर कर रहे हैं तो बाकी जड़े रहेंगे जल्द जल्द पर जनान कर भांगे जी बच्चले मावापन वार स्कूल रहे हैं तो बहुत सब्सक्राइब कर रहे हैं तक्त श्री दमदमा साहिप के पूर्व जथेदार ग्यानि केवल सिंग को दिल्ली में कृपान सहित मेट्रो में सफर करने से रोकने के बाद पूरे सिख जगत में रोश पाया जा रहा था जिसके बाद ग्यानि केवल सिंग और उनके साथ अन्य सिख जथेबंदियों के द्वारा अमरिस्सर के डीसी को मांग पत्र दिया गया जिसमें कंकारों की बहाली की मांग की गई इस दोरान पत्रकारों से बातचित करते हुए पूर्व जथेदार ग्यानि केवल सिंग ने बताया कि जब उन्हें दिल्ली मेट्रों में कंकार पहन कर सफर करने से रोका गया तो उसका रोश पूरे सिखों में पाया जा रहा था इसके इलावा अक्सरी सिख विद्यार्थियों को भी स्कूलनों कॉलेज़ों में पेपर के दौरान उनके कंकार उतरवाई जाते हैं जिसकी वे निंदा करते हैं इसी बात को लेकर वे जिलाधीष अम्रिस सरकार अले में पहुंचे है और पंजाब सरकार वे केंद्र सरकार संगटनों द्वारा उन्हें दो मांगपत्र दिए गए हैं जिनमें एक पंचाब सरकार के तो दूसरा भारत सरकार के नाम पर मांगपत्र दिया गया है जो वे आगे सरकारों तक पहुचा देंगे हमसर से हल्चल के लिए सुनील खोशला की रिपोर्ट कारवई करवाना चानने है असी अगे प्रेस स्टेटमेंट्स ताकी रहे जंदे सी सारे जाने निंदा कार ली हून असी जेडी है ओ चिठी पतर शुरू कीता है सिंग साब गयानी केवल सिंग जी दनाज जेडी का टनावापरी असी नैशनल कमिशन और मैनौर्टीज नू लिख्या उन्हाने मेट्रो दे हैड़ दा जवाब तलब कर लिया असी स्पीकर पंजाब नू क्या कि एदे ते कनून दी जड़ी है गाल कीती जावे उन्हाने उदे संदर अगों चिठी सीम मान नू लिख देती होई है असी पूरी लड़ाई एथे लड़नी पर वे अदालचों सी अल्रडी हाई कोड दिली तों साड़े साथियाने ओ केस जड़ा है तेस करके असी ओ सारी कनूनी पर करे अभी नाल नालून पूरी कर रहे अधिली बलो दिता गया पांत अक्ताल में संगधन बलो तो इननने वो मंग पर दिते हैं एक मान जोग मुकमत्री मजावजी देना थे एक ग्रह विवाग देना थे इननने मंग कीती है कि जो शिक संगतनों जहां जिनने भी सिक हैगे उननानों जिड़े ना देक कार पहन द अधिली कार ने किसे भी इड़ा एक सिक है होदा एहम हिस्सा ने भारति के स्टेट बैंक की समरिद्धी शाखा जी टीपी नगर ने जाल अंदर के बस्ती नों में खेल उद्योग संग पंजाब के बीच जाकर भारत सरकार के SME उद्योग के लिए परदान की जाने वाली बैंकिंग सुविधाओं खासकर जिन में लोन की सुविधा परदान की जाती है इसके बारे में उद्मियों को जानकरी देने के करम में एक कारे करम का योचन किया जिसमें भारतिय स्टेट बैंक के SME CC शाखा के अधिकारियों ने उद्मियों से बाच्चित की और कई योच चौधरी वरुन भगत अमर्जीत सिंग और धर्मेंद्र चोपडा सहत प्रे मुपल श्याम सुंदर महाजन प्रवीन हांडा विपन प्रिंजा संदीप गांधी विकास जैन ललित सानी रजिंदर चत्रत संजे मेंधिरत्ता नंद किशोर सब्रवाल भी मौजूद रहे जाल स्टेट बेन को जाए है है एना ने कुछ जानकर यह दिती है जिदे एक मुद्रा लोन है कोई और दूसरा कोई स्टेंड अप लोना है वोगे बड़े इंडस्ट्री नोना ने आज बहुत बिस्तारनल जानकर ही अपलब्द कराई है और मैं समझ दे कि जड़ा मुद्रा लो सब्सक्राइब बेंक के तरफ से आय हुए सभी हमारे महमानों का हर्दिक स्वागत करते हैं आज बेंक के तरफ से चोटा सा एक आयोजन किया गया था और इसमें बेंक के तरफ से इंडिया पुद्रा लोन और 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 भी करेंट एकाउंट रिएट परड़क्त का पिस्तार से चर्चा किया गया और हम लोग आसा करते हैं कि इस तरह का आयोजन आगे भी किया जाएगा और आप निशीत रूप से स्टेट बंक और इंडिया से जूरिये और बैंक के ने-ने स्कीम का लाव उठाई है दिहात में पत्रकार की सेवा निवार है पत्रकारों की मुश्किलों को हल करने के लिए कोई भी सरकार संजीदा नहीं है उप्रोक्त विचारों का प्रगटावा करती हुए प्रेस वेलफियर क्लब चंडियाला गुरू के सरव समती से 27 वी बार पर प्रेस करने के लिए जाना पड़ता है उन्होंने कहा कि हर एक पत्रकार का सरकार की और से भी मह होना चाहिए कोई भी हादसा होने पर कम से कम पांच लाक रुपए का मुआफजा उसके परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी भी दी जानी चाहिए वही उन्होंने कहा कि बस का किराया और टोल प्लाजा हर पत्रकार को माफ होने चाहिए रहाइशी प्लाट और नौक्रियों के लिए पत्रकारों का कोटा रिजर्ब किया जाए मिटिंग शुरू होने से पहले गत दिनों एक पत्रकार गुरुबिंदर सिंग नागी के आक्समिक निधन पर उन्हें पत्रकारों से अपील भी की कि वे बिना किसी भेदवाब के निश्पक शोकर अपनी सेवाई जारी रखें उन्होंने कहा कि प्रेस वेलफियर क्लब जंडियाला गुरू की टीम उनके हर सुख दुख में उनके साथ कंदे से कंदा जोड़ कर खड़ी होगी वी प्रधान मंत से इसकी भरपूर प्रशंसा करते हैं इसमाखे पर गुरुनाम संह रांपरसाद शर्मा सुरिंदर पालthon सिंग अश्वनी शर्मा दियाल रोड़ा हर्विंदर सिंग लड़ी तर्लों चनन सिंग जश्पाल शर्मा विष्वजीच सिंग गुर्चरण सिंग और सुर्जीच स कोई भींदा नूं सूत निए रही हैं जान जोक अचय दोने लोको नूहें कि स्टर्ब्ले गां ना नहीं जोड़़ास नहीं है पत्र गारी से बढ़ंद वाल्मी की उत्सव कमेटी की और से हर साल की तरह इस साल भी भगवान वाल्मी की प्रग्वह गत्सव के उपल्यक्ष में भव शुवयात्रा निकाली जा रही है इसी संदर्म में परधान विपन सब्रवाल, आनंद बैंस, रमंगिल, चेतन नहर ने ब्राम्मन सबाके श्रीकंठ जज, मनुशर्वा एवं महंत बंसी दास को शोवायात्रा में शामिल होने हैं तू निमंत्रन दिया इस अफसर पर महंत बंसी दास ने कमेटी सदस्यों को आश्वासन दिया कि हरिद्वार और पंचाब के अलग लग शित्रों से कई संत महापुरुष भगवान वालमी की प्रगवट उत्सव के उपलक्ष में निकाली जारे शोवायात्रा में बढ़ चड़ कर शामिल होंगे जाल अंदर से हलचल के लिए संदीप शर्मा की रिपोर। तो उसमें भी सभी हुम हुम आगर के पहुंचें हमारे संत समाग के भी सभी संत महां इकत्रिक हो रहे हैं साथ ही एक तारिक को यहां से यात्रा निकलेगी जो अंग्रिस सर्थ तक जाएगी उस यात्रा में भी सभी बर्चर करके भाग लें और फुझ ये जो हमारे संत हैं वो संत गण भी हम सभी भी वहां आएंगे उसमें भाग लेंगे उसके बाद आख तारीकों पुना सुभाय यत्रा रखी गई है अली महला में ही वहां से यत्रा पुरे नगर के लिए रखी गई है उसमें भी सभी एकत्रेतों जिसमें हर गवार से संत गण आएंगे पंजाब के तो संत रहेंगे ही लेकिन विपंसर रवाल जी ने धीरे धीर कड़ी को बढ़ाते जोड़ते चले गए जिसके कारण इस बार के संत भी उसे यात्रा में आएंगे और उनका हम घर्सन करेंगे इसलिए मैं सभी भगतों से यह अनुरोद करूंगा कि वह एकत्रित हों और ऐसे सुंदर महान कादमें भगवान बाद मिकी जी के उस्तों में कि समीर तो जैसरी रान जैभारत जैवारत जैवारत जैवालमी की घरा गळे की सड़े पूजनिये महंग बंखीदाजी जिनाने तनुश्रक्षाग दस्यावा जड़ी प्रणुपिताव मातमा बगवान बाद मिकी महाराजी दी एक त्रीक नो जड़ी तीज़ती अपना अरण हों जा रही है और चप्वी त्रीक नो विशाल हमर जग बगवान बारंगी की आश्रम सारे कम पूंतों पहलों एक हमर जग संसमाई देग्वाई है हर साथी तरह एस साल भी असी रिक्यावा वदे बेच्च उजनिये सारी सं सासूंत माना चप्रोके जात्राों बाना करनें और जात्रांगेों आज वा जड़ी शहर वदे वेच्च साथे पूजनिये व crackstart है वकारी मात्राच संसमाई की प्रमाध माधी आशीद जात्राश करें स्शी ठावा판 कि मैं फूच्ण ये संसमाज सारी में परनाम कर रहा है जिना ने अपने अप्चे नुए शीर माज दित्टा एउपरागों तीरत जात्रादा इनमें मेरे अथौं शुरू करवाया वा मैं पूचिनी है समस्माज सारे आता तेह तरोगत नवाद करता हूं अधे अशीद माजने नमा सारा समस्माज ठीक तेहम से राके हम अनजागी तेही और तीरत जाता है एक तरीकनों भी और अठ तरीकनों शौपा जाता जी भी पहुंच के तीरत सजातर नभी रबादना करने में और शौबल अतना भी जड़ी है समस्माज के वई हेट निकांगी है आजी भवान श्री बार्वी की महराजीदा परकड़ू सब है जिसने उपर हाई ब्रह्मन समाज नों आगे मेरे अजीज मेरे विराने आगे बड़ा मान समान देंदे आया है मनों हो थे भवान जी द पित्र पक्ष के उपलक्ष में पित्रों के उधार हे तु नारायन सेवा समिति अवम नारायन संकीर्तन महिला मंडल की और से श्री कृष्ण मुरारी मंदिर गोपाल नगर में करवाई जा रहे श्रीमत भागवत कथा ज्यान यग्य के साथ में दिन श्री काशी धरम पीठा दीश्वर जगत गुरू शंकराचारे स्वामी नारायन न अनुष्यों को ही मिली हैं पशु पक्षियों को नहीं श्राद पक्ष के 16 दिनों में यह माननेता है कि हमारे पित्तर धर्ती मर ही रहते हैं इसलिए हम उनके प्रती जितनी श्रद्धा व्यक्त करेंगे जितना सम्मान देंगे वे उतने ही अधिक परसन होकर अपना अशिरवाद देंगे इस अफसर पर विधायक आर पी अफ के सहायक कमांडेंट बी अन मिश्रा समाज सेविका पवन सूरी राज कुमार सूरी संजीव कुकन जोगिंदर शर्मा प्रोमिला चड़्डा ने विशेश रूप से शामिल होकर आशिरवाद प्राप्त किया इस अ लाल को चड़ महा सचिव उमा महेश्वर कैशियर नरेश राजन अश्वनी भार्द्वाज सुभाश वर्मा स्त्री सत्संग संकीरतन मंडली की परधान वीना शर्मा हर नूर सिंग भाटिया गुरुपिच सिंग भाटिया रितु शर्मा मीनु मलोत्रा सावित्री देवी व समझूद रहे जाल अंदर से हल्चल के लिए सुदेश भगत की रिपोट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अगी जम्रूश्वित्त हो वो श्वीर्वाद ही सब करने माना है और तो प्रित्रत्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्र विए प्लिए, मारे पितर भी दन्य हो गए वो भी क्योंकि पितर पक्ष में पितर साब नीचे आजाती है उन्होंने भी तता का सर्वन किया वो भी दन्य हो गए अब वो भी लोग्स को प्रांट करेंगे ऐसा मैं सुचता हूं मैं रैंट सेवा सुप्टी का अर्द धन्यवादी हूं संहुत हुँ आद संह्टो हूं Jeśli वोग्स को बन्य हो भी युत मैं पूंसी हुँ झास बन्य हो भी लोग्स को पर होग्स ही वोग्स को भी दन्य हो खन्य हो भी दन्य हो भी कर दो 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 बार्ण किस्केता है मेरे बोरी मिली पोरी मेरे नाम हिमांसु शुकला वाराणसी से सर्व प्रथम हम हमारे आराध्य कुझी गुर्द्य भगवान के श्री चलड़ों में साधर प्रड़ाम करता हूँ आपको बता दूं कि स्रिकाशी धरम पीठा धिस्वर जवदूरु शंकलाचार स्वामी स्री नारायनन तिर्ची महाराज अपने चातुर मास ब्रत को समापन करने के पस्चाथ जबलपूर होते विए आपके इस पंजाब प्रांत के जालंदर शहर के गूपान घर कालोनी में इस्थित स्री कृष्ण मुरारी मंदिर में के पाम प्रांगल में स्रीमत भागवत कथा का रस्पान करार है भागवत कथा में वर्णन है कि जन्मांतर ये भवेद पुन्यम तदा भागवतम लभेद मनुस्य के जब जन्म जन्मांतर कलप कलपांतर के पुन्य फल उदे होते हैं तब जो है भागवत कथा श्रवन करने का उसर प्राप्त होता है भारतिय जन्तापार्टी के जिल्ला महामंत्री राजीब धिंगरा और विकास धिंगरा के पिता इंदरपाल धिंगरा गद दिनों अपनी संसारिक यात्रा पूरण कर प्रभु चर्णों में जाविराजे हैं। उनकी आत्मिक शांति हेतु रखी गई रस्म किरिया श्री महालक्षमी मंदिर जेल रोड जालंदर में संपन हुई। इस दुरान पंडित विपन शर्माने श्री गरुड पुरान जी के पाठका भोग डालकर स्वर्गी इंदरपाल धिंगरा की आत्मिक शांति हेतु प्रात्रा की। पूर्व विधायक एडी भंडारी, पूर्व विधायक सुशील रिंकु, पूर्व पार्शद महेंद्र, प्रभाकर, पूर्व सीनिय डिप्टी मेर कमल जीत सिंग भाटिया और पारिवारिक सदस्यों में निर्मला धिंगरा, अमरनात धिंगरा, सत्यरानी, राजीव धिं धार्मिक, सामाजिक, राजनितिक और व्यपारिक जगत से जुड़े लोगोंने स्वर्गे इंदरपाल धिंगरा को भावविनी शर्दांचली बेंड की, और शोक, संतप्त, परिवार के साथ सम्वेधना प्रगट की. युड़ा आई परिवार के, पिताजी के द्वारत तभी पूचा बोली नहीं सुना, कभी थी, और जितना भी ये काम कर पाते थे, कई हम दोगन, कई कार्कम, कई अभी हम चले तो चुभी तो भी गंटे साथ रहना, चलो गईना, इसकी कर लगाना, एक करना, तो दुकान को पिताजी में सामने बैठ जाना, एक फिर यह ओके निकल जाना, सबसे बड़ी शक्ति ही रिता है, तो तरपाई समाज का काम, विकास जी का नाम भी पिलवरा एक मिराजीव की लिए, तो विकास जी पीजे समान गई, और आज से चार साल पहले बात हुई, किराजीव जी, आ बात हुई अब अन्त में हलचल की गतिविदियों पर एक नजर फिर से नुध्याना की पंजाब क्रिशी युनिवस्टी में दो दिवसिये किसान मेले और गडवासों में पशु पालन मेले का हुआ आगा, मुख्यमंत्री पंजाब ने किया शुभारत नाभा ट्राफिक पुलिस ने स्कूल जाते समय बुलेट मोटर साइकल पर पटाखे बजाने वाले चास्तों पर कखा शिकंजा हिये चाला इसके साथ ही अब तक की गतिविदिया समाप्त होती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रही हलचल इसके साथ हैं और ट्राफिक पुलिस ने समय खेखते रही हैं अब तक की लिए अब तक की अवाले वाले अब तक की अब तक की अब तक की अबदादा हैं